हेलो नमस्कार साथियों, मैं संतोष कुमार दांगी आज आपके लिए लेकर आया हूं एक नया वीडियो जिसमें आज हम application के टॉपिक पर डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें आज आपको एक ही वीडियो में छः application का सार एक साथ देखने को मिलेगा, है ना। इसमें हम जिस टॉपिक के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं वो टॉपिक है आपका application का, जो कि प्रत्येक कक्षाओं में, प्रत्येक परीक्षाओं में इसका प्रश्न पूछा जाता है, है ना। उसी टॉपिक के ऊपर हमारा आज डिस्कशन होना। ओके, तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले ऊपर लिखा है टू द प्रिंसिपल, है ना, to the principal government excellence higher secondary school Polai Kalan. अब आपका इसमें जो भी स्कूल का नाम आता है पेपर में, वो नाम यहाँ पर लिखना होता है, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट शाजापुर मध्य प्रदेश। अब आपको यदि कोई दूसरा डिस्ट्रिक्ट यदि उसमें आता है तो वही जो पेपर में क्वेश्चन पेपर में आता है वो नाम यहाँ पर लिखना होता है। सब्जेक्ट application फॉर। अब application यदि आप एसएलसी की लिख रहे हैं, है ना, यदि आप एसएलसी की application लिख रहे हैं तो फिर यहाँ पर आपको स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट लिखना होगा। यदि आप यहाँ पर फुल फ्री शिप की application लिख रहे हैं तो यहाँ पर full free ship लिखना होगा। यदि यहाँ पर आप बुक बैंक लिख रहे हैं तो बुक बैंक लिखना होगा। यदि यहाँ पर आप सीसी मतलब कैरेक्टर सर्टिफिकेट, कैरेक्टर सर्टिफिकेट मतलब होता है चरित्र प्रमाण पत्र। यदि आप सीसी की application लिखते हैं तो यहाँ पर कैरेक्टर सर्टिफिकेट लिखना होगा। यदि आप यहाँ पर लीव लिख रहे हैं तो हमें लीव लिखना पड़ेगा। सिक लीव यदि चाहिए आपको, है ना, बीमारी की छुट्टी के लिए आवेदन, तो यहाँ पर वो सिक लीव लिखना पड़ेगा, है ना। इस प्रकार से पहला देखते हैं हम एसएलसी। यदि हम एसएलसी की application कवर कर रहे हैं या लिखते हैं तो यहाँ पर आपको स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट लिखना होगा, ठीक है। शाला स्थानांतरण प्रमाण पत्र, ओके। रेस्पेक्टेड सर, नीचे लिखा हुआ है रेस्पेक्टेड सर, आदरणीय सर, श्रीमान जी, most humbly I beg to say that I am a student of class twelfth in your school. विनम्र निवेदन है कि मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि मैं आपकी स्कूल का कक्षा बारहवीं का छात्र हूं। यदि आप नाइन्थ के छात्र हैं तो नाइन्थ लिखें, टेंथ के छात्र हैं तो टेंथ लिखें, इलेवेंथ के छात्र यदि हैं तो आप इलेवेंथ लिखें, है ना। उसके बाद में यहाँ फुल स्टॉप लगा हुआ है, यानी ठीक है, मैंने डॉट किया यहाँ पर फुल स्टॉप। फुल स्टॉप के बाद में यदि यहाँ पर आप एसएलसी की application लिख रहे हैं तो ये वाला लाइन हमको लिखना पड़ेगा। My father has been transferred Polai to Bhopal, मेरे पिताजी का स्थानांतरण पोलाई से भोपाल हो गया है, है ना। सो इसलिए I am going to Bhopal with my parents, मैं अपने पिता माता पिता के साथ में भोपाल जा रहा हूँ, उनके साथ में। ओके, तो यहाँ आपको ये application लिखना होगी। नीचे आ रहा है काइंडली ग्रांट इशू मी, विनम्र निवेदन है कि आप मुझे स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट प्रदान करें एंड ऑब्लाइज मी मुझे अनुग्रहित करें। यूअर्स ओबीडियंटली आपका आज्ञाकारी thanks. ये आपका school leaving certificate application complete हो जाएगा। यदि आप यहाँ पर फुल फ्री शिप का application लिख रहे हैं, है ना, point number two, point number two है आपका फुल फ्री शिप, यानी कि शुल्क मुक्ति। फुल फ्री शिप आए या फुल फ्री कॉन्सेक्शन, क्या है कॉन्सेशन, कॉन्सेशन मतलब भी वही आपको जो शुल्क है उस शुल्क में छूट, है ना, दोनों एक ही बात है, फुल फ्री शिप आए या फिर कॉन्सेशन आए, दोनों, तो दोनों में से कौन सा भी एक ऑप्शन आपको आ सकता है। तो वहाँ पर भी आपको ये application लिखना होती है। My father is a poor farmer, मेरे पिताजी एक गरीब किसान हैं, है ना, so he can not pay my school fees, वह मेरे विद्यालय का शुल्क जमा नहीं कर सकते, है ना। तो फिर नीचे क्या आ रहा है, काइंडली ग्रांट इशू मी, तो ये नहीं लिखना है आपको, इशू मी नहीं लिखना है। फिर क्या लिखना पड़ेगा आपको, आपको ये लिखना है कि kindly grant me full free ship. क्या लिखना पड़ेगा आपको यहाँ पर, kindly grant me full free ship, ये लिखना है यहाँ पर। यहाँ पर आपको इसमें इश्यू वर्ड का प्रयोग नहीं करना है। एंड ऑब्लाइज मी, मुझे अनुग्रहित करे। ये आपका application, दूसरा application तैयार हो जाएगा। तीसरा application देखते हैं। तीसरा है आपका बुक बैंक। बुक बैंक होता है कि पुस्तकालय से पुस्तकें जब आप निकलवाते हैं, है ना, या आपको कोई सी पुस्तक यदि चाहिए तब ये application लिखना होती है। इसमें भी वही लाइन मैंने यूज़ किया है, my father is a poor farmer, मेरे पिता एक गरीब किसान हैं। और उसके बाद में हमने क्या लिखा है, so I can not buy books from the market, इसलिए मैं बाजार से पुस्तक नहीं खरीद सकता, है ना, इसलिए मैं बाजार से पुस्तक नहीं खरीद सकता, है ना। Kindly grant issue me books from the book bank या books from the school book bank, यहाँ आपको ये प्रयोग करना है, ठीक है। अब next number four, next number four क्या है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र। तो यहाँ मैंने फुल स्टॉप के बाद में कौन सा लाइन लिखना है आपको, I am applying for a job, मैं जॉब के लिए आवेदन कर रहा हूँ, है ना, नौकरी के लिए आवेदन कर रहा हूँ। या फिर ये भी आप लिख सकते हैं, I have joined, I have joined Indian army, I have joined Indian army, है ना। किसके स्थान पर, यहाँ I am applying for a job, दोनों में से कौन सा भी एक लाइन आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। So I need my character certificate, इसलिए मुझे चरित्र प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। नीचे आ रहा है kindly grant issue me character certificate, क्या लिखेंगे, Kindly grant issue me character certificate, चरित्र प्रमाण पत्र मुझे प्रदान करें एंड ऑब्लाइज भी मुझे अनुग्रहित करें, ठीक है। Application number five, application number five आपकी आ रही है यहाँ पर लीव। लीव होता है छुट्टी के लिए आवेदन, जो कि हमें रेगुलर इस application की आवश्यकता लगती है। ऊपर का फॉर्मेट आपको सेम रखना है और ऊपर के फॉर्मेट के बाद में आप application नंबर फाइव कौन सा लाइन यूज़ करेंगे, I have urgent work at home today, मुझे घर पर आज ज़रूरी काम है या मुझे घर पर आज अति आवश्यक काम है, ये वाला लाइन यहाँ पर यूज़ हो जाएगा, है ना। फिर नीचे kindly grant issue me leave for one days, two days, three days, some days, जो भी जितना भी दिन का आपको छुट्टी चाहिए वो यहाँ पर लिखना होती है, ठीक है। Next application number six, application number six आपकी सिक लीव है। सिक लीव मीन्स होता है बीमारी की छुट्टी, है ना, तब ये application लिखना होती है। तो यहाँ पर स्कूल के बाद में क्या लिखेंगे हम, I have been suffering from fever since last night, मैं कल रात्रि को बुखार से पीड़ित होने के कारण, है ना, मैं कुछ दिनों के लिए विद्यालय नहीं आ सकता, so I can not come to school for some days. ये यहाँ पर उसके बाद में अपन लिखेंगे, क्या लिखेंगे इस लाइन के बाद में, so I can not, so I can not come for some days या वन डेज टू डेज, ये सब यहाँ पर आपको लिखना होती है, है ना। इस प्रकार से ये लाइन आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें या फिर इस application की प्रत्येक लाइन ताकि आपका समय बच जाए, है ना। उसी के अकॉर्डिंग हमने समय को ध्यान में रखते हुए एक ही वीडियो में छः application आपके लिए हमने तैयार किया है, जो कि प्रत्येक एग्ज़ाम में, सभी एग्ज़ामों में इसका क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना, और आपको application का प्रश्न आता भी है, है ना। तो मेरा आपसे मोस्टली रिक्वेस्ट है कि आप यदि आप हमारे इस चैनल पे यदि नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आप इस हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ताकि दोस्तों में, मित्रों में जितने भी सारे आपके दोस्त हैं उन तक ये वीडियो पहुंच जाए और वो भी कम समय में एक साथ छः application को लर्न कर सकें, है ना। Okay, thank you so much watching for this video. Okay, most welcome.